जब बच्चे कुछ बाहर का खाने की जिद करें तो इस तरह से बनाओ, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, साथ ही साथ हेल्दी भी है। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए आपको लेना है आटे की लोई। तो गेहूँ के आटे में पालक की प्योरे डाल करके हमने इसका पेस्ट तैयार किया। फिर इसे आटे के साथ मिला के डो तैयार कर लिया। बस न, इसमें थोड़ा सा नमक डाला था। छोटी लोई लेनी है और सूखा आटा लगा कर के इसको बेल लेना है। और इसी तरीके से हम दो रोटियाँ बना के तैयार कर लेंगे। इसमें हमने लगाया है सेजवान चटनी, आप टोमेटो केचप लगा सकते हैं। और एकदम बारीक कटे हुए प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पनीर और कॉर्न डाल देंगे, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और मिक्स हर्ब, काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक छिड़क देंगे। और यहाँ पर ये है मोजरेला चीज़। चीज़ बच्चों को बहुत पसंद होती है तो मैं यहाँ पर मोजरेला चीज़ थोड़ी सी डाली हूँ। आप चाहें तो प्रोसेस चीज़ भी डाल सकते हैं। और डालने के बाद उतनी ही बड़े साइज़ की एक दूसरी पालक की रोटी तैयार करनी है और इसे इस तरह से पूरा बढ़िया से कवर कर देना है। कवर करने के बाद हम इसे फॉक से अच्छे से इस तरह से चिपका देंगे तो इसमें एक डिज़ाइन भी बन जाएगी और ये अच्छे से सील भी हो जाएगा। ये देखिए, ये अब रेडी है। अब हम इसे तवे पे डालेंगे। साइड से थोड़ा सा घी डाल देंगे। घी की जगह आप चाहें तो तेल डाल सकते हैं। और अब इसे लो मीडियम फ्लेम में दबा दबा के अच्छे से सेकना है। ऊपर से भी हमने थोड़ा घी लगा दिया है। इसे इस तरह से पलट देंगे और दबा दबा के अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बढ़िया से सिक रहा है। तो इस तरह से दबा दबा के सेकिए, जिससे कि किनारे भी अच्छे से सिक जाएँगे और कहीं से कच्चे नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ये अच्छे से सिक चुका है और अब हम इसे निकाल लेते हैं और फटाफट इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से इसे कट कर लीजिए। कई बार क्या होता है कि बच्चे बाहर का खाने की बहुत ज़्यादा जिद करते हैं, लेकिन बाहर का उतना हेल्दी नहीं होता है, तो फटाफट आप इसे घर पर ही बना सकते हैं। ये बहुत हेल्दी भी होगा, टेस्टी भी होगा, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये आपको और आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो में, तब तक के लिए बाय।